हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं सत्येंद्र सर आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं हमारे इस YouTube channel Satyendra Guru ji पे। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए reasoning के 15 अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में इस Video में बताएंगे, इसीलिए आप लोग Video के अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि इस Video में आपको किस तरीके के प्रश्न के बारे में बताएंगे दोस्तों जो हमेशा पूछे जाते हैं। और देखो वो प्रश्न क्या है, जैसे श्रृंखला को पूरा करें, ये हमारा प्रश्न है। यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं बाबू A T, D R, G P, J N और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह क्या भरा जाएगा, इनके लिए चार ऑप्शन दी गई है। ठीक है बाबू, इसीलिए आप लोग Video के अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि ये सारे प्रश्न जो है प्रीवियस पेपर का है, जो अलग-अलग एग्जाम में कई बार रिपीट कर चुका है, क्योंकि कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं जो हमेशा पूछे जाते हैं बाबू। और ये पार्ट नंबर हमारा 104 है दोस्तों, जिसने पार्ट नंबर 103 तक नहीं देखे हैं तो कृपया करके इस चैनल के वीडियो सेक्शन में जाकर जरूर देख लीजिए, क्योंकि सारे का सारे पार्ट जो है ना मेरे दोस्त मोस्ट इम्पोर्टेंट है। ठीक है, इसीलिए आप लोग पूरा Video जरूर देखिएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। चलिए दोस्त आपके सामने आपका पहला प्रश्न आ चुका है और पहला प्रश्न है, यदि किसी निश्चित सांकेतिक भाषा में किंग को टी एम आर पी लिखा जाता है तो उसी सांकेतिक भाषा में रेल को कैसे लिखा जाएगा। बाबू देखो यहाँ पर जैसे के I N G king को लिखा जाता है टी एम आर पी लिखा जाता है, तो उसी प्रकार मेरे दोस्त R A I L rail को कैसे लिखा जाएगा। बाबू ये बात को समझिए और यहाँ पर क्या लॉजिक है उस लॉजिक को पहचानने का तरीका सीखिए। बाबू यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं वो चीज़ क्या देख रहे हैं, जैसे के से पी कैसे बना है, के से पी बना है, देखो कैसे के से पी बना है एक दूसरे का उल्टा है, आई से आर बना एक दूसरे का अपोजिट लेटर है, एन से एम बना है एक दूसरे का अपोजिट लेटर है, और मेरे दोस्त जी से टी बना है एक दूसरे का अपोजिट लेटर है, और एक क्रॉस पैटर्न लगा दिया गया इसमें। ठीक है, सॉरी रिवर्स पैटर्न लगाया गया क्योंकि उल्टा सीधा इसको बनाया गया। ठीक है, इस बात को विशेष रूप से ध्यान दीजिए। फिर से समझिए, यहाँ पर के से पी बनाया है एक दूसरे का अपोजिट लेटर, आई से आर बनाया है एक दूसरे का अपोजिट लेटर, एन से एम बना है एक दूसरे का अपोजिट लेटर, जी से टी बना है एक दूसरे का अपोजिट लेटर, और ये हमारा क्या है क्रॉस पैटर्न इसमें लगाया गया है। उसी प्रकार इसमें भी हम क्रॉस पैटर्न लगा सकते हैं। चलो इस प्रश्न को Solve कर लेने के बाद आपको सिखा देता हूं कि हम अपोजिट लेटर कैसे निकालते हैं। देखो आर से हम अपोजिट लेटर, आर का अपोजिट, ए का अपोजिट, आई का अपोजिट और एल का अपोजिट, यही तो रिवर्स पैटर्न होता है। आर का अपोजिट हो जाएगा आई, ए का अपोजिट हो जाएगा जेड, आई का अपोजिट हो जाएगा आर, एल का अपोजिट हो जाएगा ओ। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों का जो आंसर आया O R Z I, O R Z I, option number B, option number D है सही। ठीक है मेरे दोस्त, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस प्रश्न को जरूर समझ लिए होंगे दोस्त। चलिए दोस्त हम आपको बताते हैं अपोजिट लेटर। अपोजिट लेटर में जो होता है मेरे दोस्त, ए का जेड होता है, आप सभी लोग जानते हैं, ए जेड, बी का वाई होता है, आप सभी लोग जानते हैं, सी का एक्स होता है, आप सभी लोग जानते हैं। तो यहाँ पर ए का क्रमांक एक होता है, जेड का क्रमांक छब्बीस होता है, बी का क्रमांक दो होता है, वाई का क्रमांक पच्चीस होता है, आप सभी लोग जानते हैं बिल्कुल। सी का क्रमांक तीन होता है, एक्स का क्रमांक चौबीस होता है, आप सभी लोग जानते हैं। अच्छा, आप लोग एगो बात को जरूर नहीं, बहुत लोग जानते होंगे, बहुत लोग नहीं जानते होंगे क्या, कि ए का क्रमांक एक और जेड का क्रमांक एक, इन दोनों को जोड़ेंगे तो एक गो छब्बीस को कितना हो जाए बाबू, सत्ताईस को। यहाँ देखेंगे बी का दो और वाई का पच्चीस, इन दोनों को जोड़ेंगे तो ए भी सत्ताईस को हो जाएगा, और सी का तीन एक्स का चौबीस, इनको जोड़ेंगे तो ए भी सत्ताईस ठो हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, दुनिया के कोई भी लेटर एक दूसरे का अपोजिट तब होगा जब उसका सम सत्ताईस होगा। ठीक है, इसका मतलब मेरे दोस्त यहाँ से एक निष्कर्ष हम निकाल सकते हैं कि सी का अगर अपोजिट हमें चाहिए तो सत्ताईस में से सी का क्रमांक हम घटा देंगे। ठीक है, तो सत्ताईस माइनस सी का क्रमांक होता है तीन, सत्ताईस में से तीन घटेगा तो चौबीस, और चौबीस जो लेटर होता है वो एक्स आता है। तो चौबीसवां नंबर पर लेटर यहाँ पर एक्स तो लिखा ही गया है। तो इस बात को विशेष रूप से ध्यान रख लीजिएगा कि जिस लेटर का अपोजिट लेटर चाहिए उस सत्ताईस में से घटा देंगे। इसको सबसे पहले दूसरा का चीज होगा कि आप लोग इसको याद कर लीजिएगा ताकि एग्जाम में आपको ऐसा न करना पड़े, नहीं तो क्वेश्चन बनाने में बहुत सारा टाइम लगेगा। चलिए दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अब हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित चित्र का अध्ययन करें और दो के विपरीत संख्या का पता लगाएं। निम्नलिखित चित्र का अध्ययन करें और दो के विपरीत संख्या का पता लगाए। देखो, जब एक ही डाइस के दो या दो से अधिक फिगर दी जाती है तो किसी भी दो फिगर में आप वन कॉमन ट्रिक लगा सकते हैं या टू कॉमन ट्रिक लगा सकते हैं। लेकिन मेरे दोस्त सबसे अच्छा होगा क्या, वन कॉमन ट्रिक लगाओ, टू कॉमन ट्रिक लगाओ, आंसर तो सेम आएगा, फिक्स है। लेकिन टू कॉमन ट्रिक लगाने से आंसर एक कन्फर्म आता है, वन कॉमन ट्रिक लगाने से आंसर दो पूरा का पूरा आ जाता है। तो जैसे देखो यहाँ पर देखो बाबू, पहले हम इस दो आकृति में देखो, इस वाले और इस वाले आकृति में हम लगाते हैं टू कॉमन ट्रिक, क्योंकि यहाँ पर दो चीज कॉमन है, इसमें तीन और छः कॉमन है, इसमें भी तीन और छः कॉमन है, तो ये दोनों कट जाएगा। जो बचा वो एक दूसरे का अपोजिट, यहाँ बचा दो और यहाँ बचा पाँच, ये एक दूसरे का अपोजिट हो गया, तो इसका right answer option number C हो गया, क्योंकि दो के अपोजिट पूछा गया है तो दो का अपोजिट क्या आ गया, पाँच। अगर इस दो को नहीं ले सकते आप इन दो को आप नहीं ले सकते बाबू, तो आप किसी भी फिगर में वन कॉमन ट्रिक लगा सकते। चलिए हम फर्स्ट और थर्ड में वन कॉमन ट्रिक लगाते हैं। वन कॉमन ट्रिक में क्या कॉमन है, इसमें तीन कॉमन है, इसमें भी तीन कॉमन है। तो जो कॉमन है उसको हम लिखते हैं ऊपर और नीचे। कॉमन नंबर के बाद इस वाले आकृति में क्लॉक क्लॉक वाइज डायरेक्शन में घूमेंगे तो तीन के बाद में क्या आया है, दो, दो के बाद में क्या आया है तो छः आया है, ठीक है। अब इस वाले आकृति में तीन के बाद पाँच, पाँच के बाद चार आया है, तीन के बाद क्या आया है बाबू, पाँच आया है। अब पाँच के बाद में क्या आया है, चार आया है, ठीक है। अच्छा, वो कौन सा नंबर है जो नहीं दिख रहा है, क्योंकि एक से छः तक इसमें नंबर लिखा गया होगा। तो मेरे दोस्त यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं एक है जो नहीं दिख रहा है, तो इस तीन के अपोजिट में एक हो, तीन के सामने जो छिपा हुआ है इसको साथ में लिखते हैं। तो ऐसा करने से यहाँ से सारे का सारे आंसर कंफर्म आ जाता है। छः का अपोजिट चार, दो का अपोजिट पाँच, तीन का अपोजिट एक। हमसे पूछा गया दो का अपोजिट, तो यहाँ पर दो का अपोजिट क्या आया है, पाँच, यहाँ से भी दो का अपोजिट पाँच आया। तो आप किसी भी दो फिगर को लेवेंगे नहीं बाबू, आंसर आपका सेम आएगा, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी हो गया सही, ठीक है दोस्त। तो आप दो मेथड से इसको सीख चुके होंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन बारह ही मजेदार प्रश्न बाबू, दी गई आकृति में टोटल कितनी त्रिभुज है बाबू, दी गई आकृति में टोटल कितना त्रिभुज है। सबसे पहले देखेंगे एक ये बॉक्स है, ठीक है, ये हमारा बॉक्स है। इस बॉक्स में टोटल कितनी त्रिभुज है हमें फाइन बताना है बाबू। देखो इसमें अगर यहाँ से एक लाइन खींचते, अगर यहाँ से एक लाइन खींच दे, अब हमें बताना कि इसमें टोटल कितना त्रिभुज है। तो इस वाले आकृति में हमें त्रिभुज काउंट करने के लिए जानते हैं क्या करना पड़ेगा, इनको नंबरिंग करना पड़ेगा, एक दो तीन चार, समझे। सबसे पहले इसको तुम नंबरिंग कर दो, तीन चार, इनको नंबरिंग कर दो। नंबरिंग करने के बाद सबसे बारह नंबर क्या आया है, चार आया है, तो इस चार का जस्ट डबल कर दो बाबू। तो इसमें जो टोटल मेरे दोस्त जो त्रिभुज होंगे वो आठ होंगे। किस, इस वाले आकृति में टोटल जो त्रिभुज होंगे आठ होंगे, ठीक है। तो इस पॉइंट को जब समझ गए हैं तो यहाँ से इस आकृति में तुम त्रिभुज अब आसानी से बता सकते हो। तो इस वाले आकृति में टोटल आठ त्रिभुज होंगे, बिल्कुल, एक दो तीन चार, नंबरिंग करेंगे चार, चार दूनी कितना, आठ हो जाएंगे, बिल्कुल। अच्छा इस वाले में देखेंगे हम, इस वाले में देखेंगे एक दो तीन चार, तो इसमें भी टोटल आठ त्रिभुज हो जाएंगे, ठीक है मेरे दोस्त। तो इस वाले आकृति में टोटल आठ त्रिभुज आएंगे, ठीक है। क्या इनको मिलाने के बाद कोई और नए रंग, नए ट्रायंगल का निर्माण हो रहा है? जी भाई बिल्कुल हो रहा है। कौन कौन से? इन दोनों आकृति को जब हमने सटाया, इन दोनों आकृति को जब यहाँ से लेकर इन दोनों को सटाएंगे तो यहाँ से दो त्रिभुज और बनेंगे। वो कौन कौन से? देखो एक त्रिभुज यहाँ से शुरू होकर यहाँ ई वाला बन रहा है कि नहीं बन रहा है? बिल्कुल बन रहा है। एक त्रिभुज तो ई वाला बना, देखो एक त्रिभुज बना ई वाला, समझ गए बिल्कुल। अच्छा ये वाला बना। अच्छा, एक त्रिभुज जस्ट इसके ऊपर बाबू कौन, ई वाला देख रहे हैं कि नहीं बाबू? बिल्कुल देख रहे होंगे, बिल्कुल देख रहे होंगे बाबू, एक त्रिभुज ऊपर से। तो इसमें टोटल कितना त्रिभुज, एक नीचे एक ऊपर, दो त्रिभुज यहाँ से आ गया। तो पहले था आठ और आठ, आठ आठ, और इनमें प्लस दो और कर देंगे तो आठ आठ सोलह दो कितना हो जाएगा, अठारह। तो इस प्रश्न का right answer option number B हो जाएगा। इस प्रश्न को कैसे Solve किए हैं बाबू आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। ठीक है दोस्त, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन चार की तरफ। चार नंबर प्रश्न है बाबू, कहता है यदि 15 अगस्त 2003 को शुक्रवार है तो 15 अगस्त 2015 को सप्ताह का कौन सा दिन होगा। बाबू ये बात को समझिए। सबसे पहले यहाँ पर प्रश्न क्या है, प्रश्न है पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त 2003 को कौन सा दिन है, शुक्रवार। प्रश्न ही बोल रहा है कौन सा दिन है, तो शुक्रवार है, शुक्रवार हमसे पूछा गया है। तो ये बताइए पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त 2015 को सप्ताह का कौन सा दिन होगा, हमसे ये बात पूछा गया बाबू। ठीक है, ये बात को विशेष रूप से आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो इसको कैसे बनाते हैं बाबू, सबसे पहले यहाँ पर हम टोटल विषम दिन निकालेंगे। और जो विषम दिन होगा 15 अगस्त 2003 से हम जा रहे हैं 15 अगस्त 2015 में, यानी कैलेंडर में हम आगे की तरफ जा रहे हैं। जो विषम दिन होगी मेरे दोस्त, वो निकाले गए और डेज को है ना, इस शुक्रवार में हम जोड़ देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस यहाँ पर हम कैसे विषम दिन निकालते हैं ध्यान से देखिएगा। विषम दिन हम निकालते हैं ऐसे बाबू, देखो यहाँ दिन दिन सेम, महीना महीना सेम, पंद्रह अगस्त इसमें भी है, पंद्रह अगस्त इसमें भी है, केवल और केवल साल का अंतर है, डिफरेंस का अंतर, यानी वर्ष समान नहीं है। तो यहाँ से हम टोटल विषम दिन निकाल लेंगे केवल वर्ष में, वर्ष में टोटल विषम दिन निकाल लेंगे। और जो विषम दिन निकालेंगे उसको सात से भाग करके छोटा करते हैं, छोटा जो वैल्यू आएगा उस शुक्रवार में हम प्लस कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो शुक्रवार में हम प्लस कर देंगे उतना निकाले गए विषम दिन को। तो कैसे निकालेंगे, सबसे पहले 2003 और 2015 के बीच में अंतर कितना है, तो 12 साल का अंतर है, 12 वर्ष है ना, 12 वर्ष प्लस 12 वर्ष में जो लीप ईयर आए हैं, लीप ईयर आए हैं यानी कि अधिक वर्ष जो आए हैं उसको भी ऐड करना पड़ेगा। तो इसमें लीप ईयर कितना आया है बाबू, 2003 के बाद जो अगला लीप ईयर आया है 2004 आया है, उसके अगला लीप ईयर आया है 2008, क्योंकि लीप ईयर प्रत्येक 4 साल पे आते हैं। अगला लीप ईयर आया है मेरे बाबू 2012, अगला लीप ईयर आएगा 16 में, लेकिन हमें जाना है 15 तक, तो 3 लीप ईयर आए होंगे।
बारह अंतर वर्ष का और तीन लीप ईयर, अब हम इनको ऐड कर देंगे, बारह तीन कितना हो जाएगा पंद्रह। आप विषम दिन कभी भी सात से बारह नहीं हो सकती, सात के बराबर या सात से छोटा ही होती है। तो इसको सात से भाग करेंगे, क्यों? क्योंकि छोटा करना है। तो सात दूनी चौदह, शेषफल कितना, एक क्या बचा शेष, एक क्या बचा शेष। तो इसमें हम शुक्रवार में एक दिन जोड़ देंगे, क्यों? क्योंकि हम कैलेंडर में 2003 से 2015 में जा रहे हैं, यानी कैलेंडर में हम लोग आगे जा रहे हैं बाबू। तो शुक्रवार में एक हम जोड़ देंगे, तो जैसे ही एक जोड़ेंगे आंसर हमारा क्या हो जाएगा, शनिवार। इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो मेरे दोस्त हो जाएगा शनिवार, ठीक है। तो इस प्रश्न का right answer option number D हो जाएगा सही, ठीक है। कैसे करना है यहाँ आप लोग समझ चुके होंगे। चलिए दोस्त बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पाँच नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है श्रृंखला को पूरा करें, ठीक है, श्रृंखला को पूरा करें। जैसे कि बाबू यहाँ पर नौ से हम लोग ग्यारह कैसे बनाए हैं, नौ के बाद ग्यारह, ग्यारह के बाद में क्या है बीस है, बीस के बाद में क्या है इकतीस है, इकतीस के बाद में क्या है इक्यावन है, इक्यावन के बाद में क्या है क्वेश्चन मार्क। तो बाबू यहाँ पर हम क्या लॉजिक लगाएंगे, इस लॉजिक को आप लोग समझेंगे विशेष रूप से। सबसे पहले यहाँ पर क्या ट्रिक लगेगा, जैसे देखो ये नौ और ग्यारह को जोड़ेंगे तो बीस बन जाएगा बिल्कुल। अच्छा ग्यारह और बीस को जोड़ेंगे तो इकतीस बन जाएगा बिल्कुल, और बीस और इकतीस को जोड़ेंगे बिल्कुल इक्यावन बन जाएगा। कहने का मतलब जो चीज़ हमें निकालना है ना उसके दो प्रीवियस नंबर को जोड़ने के बाद वो हमारा मिल जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ से मेरे दोस्त इकतीस और इक्यावन को जोड़ने के बाद क्वेश्चन मार्क हमें मिलेगा। तो इकतीस में इक्यावन जोड़ेंगे तो एगो एगो दो गो और पाँच गो तीन गो आठ गो। इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा बेरासी हो जाएगा, और बेरासी ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, ठीक है। कैसे इस प्रश्न को किए, फाइनली दो पहले वाले को जोड़कर हमें निकाल ले रहे हैं, जिस नंबर को निकालना है उससे प्रीवियस दो को जोड़ देंगे, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन छः नंबर की ओर, और छः नंबर प्रश्न क्या कह रहा है इस प्रश्न को समझिए। जो छठा प्रश्न हम लोग के सामने है और ये क्या कह रहा है इस प्रश्न को आप लोग समझ चुके होंगे। कह रहा है दिए गए विकल्प में से संबंधित संख्या को चुनिए। जैसे कि यहाँ पर उनतालीस का जो रिलेशन सत्ताईस के साथ है, ठीक उसी प्रकार तैंतालीस का रिलेशन कौन से नंबर से होगा, ठीक है बाबू। कहने का मतलब जिस प्रकार उनतालीस का जो रिलेशन है सत्ताईस से है, ठीक उसी प्रकार तैंतालीस का रिलेशन क्वेश्चन मार्क से है। तो बाबू यहाँ पर हमें लॉजिक क्या लगेगा, उस लॉजिक को पहचानेंगे। सबसे पहले यहाँ पर जो हमारा <clears throat> ये प्रश्न है ये हम किस चैप्टर से लिए हैं, एनालॉजी या सिमिलरिटी, जिसे हिंदी में सादृश्यता या फिर समानता बोला जाता है।
इस प्रश्न को Solve करने के लिए कुछ स्पेशलिटी होती है कि इसका आंसर एक से ज़्यादा आते हैं, ठीक है, ऑप्शन पे ये डिपेंड करता है क्वेश्चन। तो इसमें जो हम लॉजिक लगाते हैं, सबसे पहले अगर प्राइम नंबर का लॉजिक लग जाता है तो हमारा आंसर होगा। अगर प्राइम नंबर यानी कि अभाज्य संख्या, अगर ये नहीं लगता है तो हम क्यूब्स देखते हैं, क्यूब यानी कि घन। अगर वो नहीं लगता है तो हम स्क्वायर देखते हैं यानी कि वर्ग। अगर वो भी नहीं लगता है तो हम मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन यानी कि गुना या भाग देखते हैं। अगर ये भी नहीं लगते हैं तो हम एडिशन या सब्ट्रैक्शन यानी कि जोड़ या घटाव लगाते हैं। अगर ये भी नहीं लगता है तो हमारा इलॉजिकल पैटर्न होगा, ठीक है। सबसे पहले इतना लॉजिक इसमें ढूंढना होता है बाबू, ठीक है। तो सबसे पहले ये तो हमारा प्राइम नंबर तो है नहीं, क्यूब्स तो दिख नहीं रहा, स्क्वायर तो दिख, दिख नहीं रहा है, तो फिक्स है कि बाबू मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन या एडिशन या सब्ट्रैक्शन लगेगा। तो यहाँ देखो उनतालीस से सत्ताईस बनाने के लिए कुछ ना बिल्कुल भेड़ा कट मेथड लगाओ। जो उनतालीस है ना, यहाँ पर केवल भेड़ा कट मेथड को लगाया गया है। यहाँ पर क्या है, उनतालीस जो है ना, इस उनतालीस में जो नंबर है तीन और नौ है, इनको अगर हम आपस में गुना कर देंगे तो नौ तिरकी सत्ताईस बन जाएगा। बिल्कुल सेम उसी प्रकार जो तैंतालीस है इसमें चार है और तीन है, इन दोनों को गुना कर देंगे तो चार तिया कितना, बारह बन जाएगा। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी है सही। क्या लॉजिक है, बस इन दोनों को आपस में गुना कर दो, इन दोनों को आपस में गुना कर दो, ठीक है। इसका right answer option number B हो जाएगा दोस्त। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाबू, ये भी हमारा एनालॉजी का ही है लेकिन लेटर से रिलेशन है। ई एफ का रिलेशन जी एच से है, उसी प्रकार आई जे का रिलेशन क्वेश्चन मार्क से है। तो यहाँ पर देखेंगे बाबू कि ई और एफ है, ई और एफ से जी और एच बना है, बना है ना बिल्कुल, और आई और जे का रिलेशन क्वेश्चन मार्क से है। तो यहाँ पर जो लॉजिक है इस लॉजिक को पहचानेंगे। ई से जी कैसे बना है इसको देखो, ई का क्रमांक होता है पाँच, जी का क्रमांक होता है सात, यहाँ प्लस का दो किया गया है बिल्कुल। एफ से एच कैसे बना है, एफ का क्रमांक होता है छः, जी का क्रमांक होता है आठ, छः से आठ बनाने के लिए यहाँ भी प्लस का दो किया गया है बिल्कुल। तो आई में हम क्या कर देंगे, आई में हम प्लस का दो कर देंगे, ठीक है, और जे में प्लस का हम दो कर देंगे। तो जब मेरे दोस्त आई में प्लस दो करेंगे, आई का क्रमांक नौ होता है, नौ में दो जोड़ेंगे तो ग्यारह हो जाएगा बिल्कुल, और जे में दो जोड़ेंगे तो बारह हो जाएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर के एल, के एल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी है सही। ठीक है मेरे दोस्त, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग प्रश्न को जरूर समझ रहे होंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आठ की तरफ।
आठ नंबर प्रश्न है, जिस प्रकार बनारसी का संबंध गंगा से है ठीक उसी प्रकार मथुरा का रिलेशन क्वेश्चन मार्क से है। हमें क्वेश्चन मार्क की वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो बाबू हम सभी लोग और आप जरूर जानते हैं कि जो बनारस है ना वो गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है। जो बनारसी है वो गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है। उसी प्रकार जो मथुरा है मेरे दोस्त वो जमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। तो बाबू आप लोग वीडियो को शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें मेरे दोस्त, ठीक है। और मेरे दोस्त शेयर लाइक भी वीडियो को किया करो मेरे दोस्त, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नौ नंबर प्रश्न है, वह विकल्प चुने जो बाकी से अलग हो। वह विकल्प चुने जो बाकी से अलग हो। बाबू यहाँ पर देखो जो चार है ना वो दो का क्या है, जो चार है वो दो का क्या है, स्क्वायर है, बिल्कुल। और जो सत्ताईस है वो दो का, सत्ताईस जो है वो क्या है, तीन का क्यूब है। ये बात को समझ रहे हैं, बिल्कुल। ये जो चार है दो का स्क्वायर है, जो सत्ताईस है वो तीन का क्यूब है। यहाँ पे जो सोलह है ना मेरे दोस्त वो चार का क्या है, स्क्वायर है। यहाँ पर जो एक सौ पच्चीस है वो क्या है, पाँच का क्यूब है। यहाँ पर लॉजिक समझ रहे हैं, जो नंबर है उसमें प्लस एक कर दिया जाए, जो नंबर है उसमें प्लस का एक कर दिया जा रहा है। यहाँ चार था तो प्लस वन करके पाँच कर दिया गया, यहाँ दो था तो प्लस वन करके तीन कर दिया गया, ठीक है। जो उनचास है इस सात का स्क्वायर है। और मेरे दोस्त जो जो दो सौ अठारह है किसी नंबर का क्यूब ही नहीं होता है। यहाँ पर होना चाहिए कितना, आठ का क्यूब होना चाहिए, और आठ का क्यूब मेरे दोस्त पाँच सौ बारह होता है, ठीक है। यहाँ पर पाँच सौ बारह होना चाहिए। यहाँ देखेंगे जो नौ है वो तीन का स्क्वायर होता है, जो चौंसठ है ये चार का क्यूब होता है। तो यहाँ से एक चीज़ क्लियर होती है कि पहले जो नंबर का स्क्वायर किया गया है उस नंबर में प्लस वन करके क्यूब किया गया है, लेकिन ऑप्शन नंबर सी में ऐसा बात नहीं है, इसीलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अब हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह विकल्प चुने जो बाकी से अलग हो। वह विकल्प चुने जो बाकी से अलग हो। तो मेरे बाबू गाय, हाथी और जिराफ, जो ये तीनों जो है ना, ये तीनों पशु वर्ग के अंदर आते हैं, पशु वर्ग के अंदर, पशु वर्ग के अंदर आते हैं, जबकि मुर्गी जो है ये पक्षी वर्ग के अंदर आते हैं। इसका right answer option number D हो जाएगा, क्योंकि मुर्गी पक्षी वर्ग के अंदर आते हैं, ठीक है। ग्यारह नंबर प्रश्न की ओर अब हम लोग बढ़ते हैं। बाबू ग्यारह नंबर प्लस हमारा ब्लड रिलेशन है। कहता है एक लड़के का परिचय कराते हुए एक लड़की कहती है, एक लड़के का परिचय कराते हुए एक लड़की कहती है, ठीक है, कहती है वह, वह जो वर्ड है वो लड़के के लिए हुई है। अच्छा मेरे दोस्त, ब्लड रिलेशन चैप्टर को हम दो तरीका से बताएंगे। पहला तरीका आप डायरेक्ट आंसर निकाल सकते हैं, दूसरा तरीका हम फैमिली ट्री बनाकर आंसर सिखाते हैं। ठीक है, चलिए, तो एक लड़के का परिचय कराते हुए एक लड़की कहती है वह मेरी, देखो वह जो वर्ड है वो लड़के के लिए, लड़के के लिए हुई है, और जो लड़की कह रही है मेरी, मेरी जो वर्ड है लड़की के लिए हुई है, बिल्कुल। मेरी माँ, लड़की की माँ, मेरी माँ यानी लड़की की माँ, माँ के भाई, माँ के भाई मामा, मामा की एकलौती बहन, मामा की एकलौती बहन हो गई उसकी माँ का बेटा है। प्रश्न समझ में आ गया, एकलौती बहन, माँ, मेरी माँ, माँ के भाई मामा, मामा की एकलौती बहन खुद उसकी माँ हो गई, माँ का बेटा है, माँ का बेटा उस लड़की का कौन होता है, भाई होता है। तो प्रश्न पूछा गया है वह लड़का उस लड़की से कैसे संबंधित है, वह लड़का उस लड़की से कैसे संबंधित है? मेरे दोस्त तो भाई है, जो लड़का है वो लड़की का क्या है, भाई है। ठीक है, एक बार और समझिए बाबू, कह रहा है मेरी माँ, मेरी माँ यानी लड़की की माँ, माँ के भाई, माँ के भाई जो होंगे मामा, मामा की इकलौती बहन, इकलौती बहन का मतलब फिर से उसकी माँ हो गई, माँ का बेटा है, माँ का बेटा लड़की का कौन होता है, भाई। तो इसका right answer option number B हो जाएगा। ठीक है दोस्त, चलिए तो इसको हम फैमिली ट्री से कैसे बनाएंगे बाबू? फैमिली ट्री हम बनाने के लिए ब्लड रिलेशन चैप्टर हम आपको पढ़ाएंगे, बिल्कुल पढ़ाएंगे बहुत जल्दी। जहाँ भी पुरुष होगा तो पुरुष के लिए मेरे दोस्त हम लोग यूज करेंगे त्रिभुज, और महिला के लिए हम लोग यूज करेंगे सर्किल। इनसे होगा क्या कि लिंग का मालूम आसानी से चलेगा। तो चलिए, कह रहा है मेरी, जो मेरी है वर्ड, ये लड़की अपने लिए की हुई है मेरी, मेरी क्या है, महिला है, तो इसको हम त्रिभुज में बंद करेंगे। मेरी माँ, इनके बनाना है माँ, माँ हो गई। माँ के भाई, इनके बनाना है भाई, इनके भाई हो गए। भाई के एकलौती बहन, भाई के एकलौती बहन फिर से इसकी माँ हो गई, का बेटा है, इसका बेटा, इसकी माँ का बेटा। ठीक है, तो ये हमारा फैमिली ट्री बन गया। और देखो बाबू, ये जो मेरी वर्ड है ये क्या है, ये लड़की जो बोली है उसकी है, ये लड़की के लिए है। आई जो बेटा, जो वेन डायग्राम, ये बेटा जो सिंबल बना है फैमिली ट्री में, ये क्या है, ये लड़का है। तो ये बताइए जो ये लड़कवा है, ये लड़की का कौन है, भाई नहीं है, बिल्कुल भाई है। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्त। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन बारह नंबर की ओर। बारह नंबर प्रश्न कहता है यदि स्टार का मतलब घटाना, माइनस का मतलब विभक्त करने से है होगा यानी भागा, स्क्वायर का मतलब जमा करने से होगा और प्रतिशत का मतलब गुना करने से हो। तो इस सिंबल का यूज हमें बनाना। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लिख ही लेते हैं, जो स्टार है इसका मतलब है घटाना, और जो घटाना है इसका मतलब है विभक्त करना यानी भाग करना, और जो स्क्वायर है ना, इस स्क्वायर का मतलब है जमा यानी कि प्लस करना, और प्रतिशत जो है इसका मतलब है गुना करना। बस इसी सिंबल का यूज करके इस प्रश्न का राइट आंसर देना है। तो यहाँ पर क्या है, तेरह है, उसके बाद क्या है, स्क्वायर, तो स्क्वायर के जगह पर प्लस तीन, स्टार के जगह पर माइनस कितना, छः, ठीक है। प्रतिशत का मतलब गुना कितना, आठ, माइनस का मतलब कितना, भागा कितना, चार, फिर से स्क्वायर का मतलब कितना, प्लस कितना, चौदह। बस इसी को सॉल्व कर दो। सबसे पहले बोडमास के तरीके से सॉल्व करना मेरे दोस्तों, तेरह ऐसे ही ठीक है, प्लस तीन ऐसे ही ठीक है, माइनस छः गुना आठ है, तो आठ को हम चार से भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, प्लस का कितना, चौदह, ठीक है। अब गुना पहले करेंगे तो तेरह प्लस तीन माइनस छः दूनी कितना हो जाएगा, बारह, आ प्लस का चौदह। अब जितना भी प्लस वाले हो उसको एक साथ जोड़ो और जितना भी माइनस वाला है उसको एक साथ जोड़ो। तो प्लस वाले को एक साथ जोड़ो, चौदह गो, सॉरी तेरह गो और तीन गो सोलह गो, और सोलह गो और चौदह गो कितना मेरे दोस्त हो जाएगा, सोलह चौदह कितना हो जाएगा, तीस गो। और तीस में से बारह गो जैसे ही घटाएंगे मेरे दोस्त इसका आंसर आ जाएगा अठारह, और अठारह ऑप्शन नंबर ए में दिया है, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा मेरे दोस्त अठारह, ऑप्शन नंबर ए सही, ठीक है। तो मैं आशा और विश्वास के साथ कह सकता हूं कि आप लोग इस प्रश्न को भी समझ गए होंगे दोस्त। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर की ओर। तेरह नंबर प्रश्न है, दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात कीजिए बाबू। दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात कीजिए। सबसे पहले आपको मैं बताता हूं मेरे दोस्त, यहाँ पर दर्पण प्रतिबिंब ए बी है। दर्पण प्रतिबिंब के कुछ नियम और कुछ कानून होते हैं। क्या होते हैं, सबसे पहले देखो, दर्पण प्रतिबिंब में एक <clears throat> स्पेशलिटी ये होती है कि वह दाहिने और बाएं को चेंज करता है, ऊपर नीचे को चेंज नहीं करता है। जैसे जब हम अपना चेहरा दर्पण में देखते हैं तो हमारा जो दायां हाथ है वो बायां दिखाई देता है, जो बायां हाथ है वो दायां दिखाई देता है। सर ऊपर है तो ऊपर दिखता है, पैर नीचे है तो नीचे दिखता है। इसका मतलब सर और पैर ऊपर और नीचे सेम रहता है। और एक स्पेशलिटी और है, दर्पण में जो चीज़ जितना नज़दीक होती है उसका प्रतिबिंब भी उतना ही नज़दीक बनता है, और दर्पण में जो चीज़ जितना दूर होती है उसका प्रतिबिंब भी दर्पण में दूर बनता है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले दर्पण में जो ये त्रिभुज के कोना पर ऐसे एरो बना हुआ है ना, ये जानते हैं किस प्रकार बनेगा, ये बनेगा इस प्रकार। तो जिस ऑप्शन में यहाँ पर एरो नहीं बना है उस ऑप्शन को गांट काट दो, तो ऑप्शन उल्टा बन ही नहीं सकता, इसीलिए बी गलत। ऑप्शन यहाँ पर एरो नहीं बन सकता, डी गलत, सी गलत, ऑप्शन नंबर केवल ए हो गया सही। तो आप ऑप्शन छांट छांट कर भी इसका आंसर आसानी से दे सकते हैं बाबू, ठीक है। तो पूरा बनाने की आवश्यकता ही नहीं है, बिल्कुल बच्चों वाला प्रश्न है बाबू, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर, चौदह नंबर प्रश्न है, श्रृंखला को पूरा करें। यहाँ पर जो ये सीरीज दिख रही है इसमें क्या स्पेशलिटी है उसको पहचानो बाबू। सबसे पहले जो एक ओ है ना, ये जो जीरो की तरह है ओ, जो ओ लेटर है एगो कोना छोड़ के एक पे जा रहा है, यानी एक दो, और यानी प्रत्येक बार में ये पहले से यहाँ पर आ गया, इस वाले में यहाँ पर आ गया, फिर एक दो बार यहाँ पर आ गया, फिर एक दो बार यहाँ पर आ गया, यानी ये क्या कर रहा है, दो एक बार में दो दो लाइन आ गया, यानी दूसरा पहला कोना ये दूसरा कोना हो गया। तो जो ओ है वो घड़ी के चलने के दिशा में दो बार आगे खिसक जा रहा है, दो बार आगे खिसक जा रहा है। तो देखो जब यहाँ से दो बार आगे खिसके तो एक यहाँ पर आएगा, यहाँ पर ओ आएगा बाबू, ठीक है। तो ओ कहाँ पे आएगा फाइनली, इस वाले कोना पे आएगा ओ। तो देखो ओ यहाँ पर नहीं है इसीलिए सी गलत, ओ यहाँ पर नहीं इसीलिए डी गलत, ओ यहाँ पर नहीं है इसीलिए ए गलत। मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही, क्योंकि जो ओ है वो प्रत्येक बार दो आगे खिसक जा रहा है, ठीक है मेरे दोस्त। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है श्रृंखला को पूरा करे बाबू, श्रृंखला को पूरा करे। जैसे कि यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं ए टी है, उसके बाद में डी और आर है, उसके बाद में बाबू जी और पी है, उसके बाद में बाबू जे और एन है, उसके बाद में क्वेश्चन मार्क है। तो इसको कैसे बनाएंगे पहले इसको तुम पहचानो। सबसे पहले मेरे दोस्त ए से डी कैसे बन सकता है, देखो ए से डी कैसे बन सकता है, तो ए का क्रमांक एक होता है, डी का क्रमांक चार होता है। तो एक से चार बनाने के लिए बाबू प्लस का तीन करना होगा, बिल्कुल। अच्छा डी से जी कैसे बन सकता है, डी से जी कैसे बन सकता है बाबू, जो डी है इनसे जी कैसे बन सकता है, फिर से वही बात, डी का क्रमांक चार होता है, जी का क्रमांक सात होता है। चार से सात बनाने के लिए यहाँ भी प्लस का तीन करना होगा, बिल्कुल। अच्छा अगली बार जी से जे कैसे बन सकता है, जी से जे कैसे बन सकता है, फिर से मेरे दोस्त हम सभी लोग जानते हैं जी सात नंबर पे आता है, जे दस नंबर पे आता है इन अल्फाबेट में, अल्फाबेट में। तो सात से दस बनाने के लिए यहाँ भी प्लस का तीन करना होगा। तो जे में जैसे ही प्लस तीन करेंगे हमारा पहला आंसर आ जाएगा। तो जे में प्लस तीन कर देंगे तो जे का क्रमांक दस होता है, दस में तीन जोड़ेंगे तो तेरह हो जाएगा। तेरह नंबर पे जो लेटर आता है वो हमारा क्या आता है, तेरह नंबर पे जो लेटर आता है मेरे दोस्त वो एम आता है, ठीक है। तो इसका पहला लेटर जो होगा वो क्या होगा, दस में तीन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तेरह, तेरह हो जाएगा। दस में पहला लेटर को जोड़ेंगे तो तेरह और तेरहवा लेटर एम होता है, ठीक है। ये बात को आप लोग विशेष रूप से समझ चुके होंगे मेरे दोस्त, ठीक है। बढ़िए नेक्स्ट, नेक्स्ट जो है यहाँ देखेंगे टी से, टी से आर कैसे बना होगा, टी से आर कैसे बना होगा बाबू, टी का जो क्रमांक होता है वो बीस होता है, आर का क्रमांक अठारह होता है। तो बीस से अठारह बनाने के लिए माइनस दो किया गया है, बिल्कुल। यहाँ देखें बाबू आर से पी कैसे बना है, आर का क्रमांक अठारह, पी का क्रमांक सोलह, यहाँ माइनस का दो किया गया है, बिल्कुल। उसके बाद पी से एन कैसे बना, फिर से पी का क्रमांक होता है बाबू सोलह, एन का क्रमांक होता है चौदह, यहाँ भी माइनस का दो किया गया है। अच्छा, एन में अब हम माइनस का दो कर देंगे तो हमारा भी आंसर आ जाएगा, बिल्कुल। एन का क्रमांक चौदह होता है, चौदह में से दो घटावेंगे तो कितना हो जाएगा बारह। अब बारह नंबर पे जो लेटर होता है वो एल होता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर एम और एल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी है सही। ठीक है मेरे दोस्त, चलिए तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग सारे प्रश्न को अच्छे से समझ गए होंगे। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, ताकि मैं जब भी वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आपको मिले। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।